आईफोन जब आपका या फिर कोई भी स्मार्टफोन यदि आपका पुराना हो जाता है तो उसमें जो है साउंड क्वालिटी बहुत ही खराब हो जाती है। आपका ये जो साउंड है इससे अच्छा आवाज़ नहीं निकलता। इसके साथ साथ आपकी यहाँ से भी आपकी यदि आईफोन है तो उसमें आवाज़ यदि कम हो जाता है तो ये प्रॉब्लम आम है। लेकिन आप इस वीडियो में बताए गए मेथड को यूज करके अपने आईफोन के, चाहे वो कोई भी आईफोन हो, नया हो, पुराना हो, बीच वाला हो, लेटेस्ट हो, ओल्ड हो, सबके आईफोन के आप स्पीकर के आवाज़ को बढ़ा सकते हैं, वो भी 200%। चाहे आपका नीचे का माइक हो या फिर आपका यहाँ वाला यदि आपका स्पीकर है, इससे भी आपका आवाज़ नहीं आता है, तो आप दोनों स्पीकर से आप किस तरह से आवाज़ को बूस्ट कर सकते हो जानेंगे आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो में। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि यहाँ पे टेक्निकल चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ जिसे आपको समझना होगा, और जब आप उसे समझ जाएंगे, अपने आईफोन में आप उसे यूज करेंगे, तो आप भी अपने किसी भी आईफोन के स्पीकर के साउंड को आप बढ़ा सकेंगे, उसे आप 200% तक आप उसे बूस्ट कर पाएंगे और उसके बाद आप अपने आईफोन को यूज कर पाएंगे। क्योंकि बहुत सारे लोगों को लगता है कि यदि उनका स्पीकर से आवाज़ यदि कम आने लगा है तो शायद ये आपका स्मार्टफोन ख़राब हो गया और वो नया स्मार्टफोन परचेज करने के बारे में सोचने लगते हैं। यदि आप भी उनमें से एक हैं, इस वीडियो को देखने के बाद मेरी गारंटी है कि आपका ये सोच पूरी तरह से बदल जाएगा और आप भी अपने उसी फ़ोन को अच्छी आवाज़ के साथ यूज भी कर पाएंगे। तो चलिए आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को यहाँ पे शुरू करते हैं। लेकिन एक बात याद रखिएगा, वीडियो को जब आप देखिएगा तो पूरा जरूर देखिएगा, जिससे क्या होगा कि आपको जो टेक्निकल चीज़ें हैं वो आपको समझ में आएंगे। तो चलिए विदाउट एनी टाइम वेस्टिंग आज के इस वीडियो को यहाँ पे शुरू करते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों आपको सबसे सिंपल बात है कि आपका जो स्मार्टफोन है इससे पहले तो आपको अनलॉक यहाँ पे कर लेना है, ठीक है। जब आप, जब आप इसे अनलॉक कर चुके होंगे तो यहाँ पे आपको सिंपली मैं बता दूं, सबसे पहला काम आपको क्या करना है। सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे जाना है एसेसिबिलिटी में। एसेसिबिलिटी आपको यहाँ पे खोजने से मिल जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हो एसेसिबिलिटी का जो ऑप्शन है वो आप यहाँ पे देख रहे हो, इसे आपको ओपन करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे थोड़ा सा आपको नीचे जाना है, जहाँ पे आपको दिखेगा ये ऑप्शन टच वाला, आपको टच वाले ऑप्शन को यहाँ पे आपको ओपन करना है। और इसके बाद आपको जाना है नीचे, जहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल रहा है टच, सॉरी ये नहीं, कॉल ऑडियो रूटिंग, आपको इसे यहाँ पे क्लिक करना है। अब आपको यदि यहाँ पे ब्लूटूथ हैंडसेट में है तो आपको यहाँ पे, और या फिर स्पीकर में, तो आपको यहाँ से इसे हटा देना है और आपको ऑटोमेटिक पे इसे सर्च कर देना है, ठीक है। अब इसके बाद आपको यहाँ पे बैक आना है। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पे जो नेक्स्ट आपको वर्क करना है, आपको यहाँ पे सेटिंग में वापस आना है, ठीक है। और उसके बाद आपको वापस से जाना है पे मेन सेटिंग में चले जाना है और जो दूसरा ऑप्शन है आपको वो भी आपको एक्सेसिबिलिटी में ही देखने को मिलेगा। यहाँ पे जाना है और आपको यहाँ पे जाना है हेयरिंग डिवाइस में। ये रहा आपका हेयरिंग डिवाइस, इसे आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है और उसके बाद आप यहाँ पे देखोगे तो आपको यहाँ पे ब्लूटूथ और हेयरिंग एड कॉम्पेटिबिलिटी इन दोनों को आपको ऑफ ही रखना। हो सकता है आपसे बाय मिस्टेक दोनों में से यदि कोई एक भी ऑन हो गया है तो आपको दोनों को यहाँ पे टच करके इसे वापस से आपको ऑफ कर देना है। इसके बाद आपको जो नेक्स्ट है वो आपको बैक आना है और यहाँ पे आपको देखिएगा ऑडियो एंड विजुअल का आपको यहाँ पे ऑप्शन, इसे आपको यहाँ पे क्लिक करना है और इसके बाद आपको नीचे आना है और यहाँ पे आपको दिखेगा फ़ोन नॉइज कैंसिलेशन, ये यदि आपका एक्टिव है तो आपको इससे पहले ऑफ कर देना है। इससे क्या होता है कि जब आपका फ़ोन एक्टिव नॉइज कैंसिलेशन में जब आपका एक्टिव रहता है तो आपके आवाज़ मतलब बैकग्राउंड की आवाज़ के साथ साथ हो सकता है वो आपके भी आवाज़ को वहाँ पे कैंसिल कर देता है, जिससे आपको आवाज़ सुनने में प्रॉब्लम होती है। तो यदि आपका ये ऑन है और आपका यदि आवाज़ यदि कम है तो आप इसे ऑफ ही रखें। फिलहाल मेरे इस हैंडसेट में ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है तो मैं इसे यहाँ पे एक्टिवेट ही रखूँगा। नेक्स्ट जो आपको यहाँ पे काम करना है वो है कि आपको सिंपली यहाँ पे जाना है साउंड रिकॉग्निशन में, जहाँ पे आप यहाँ पे देख रहे हो, इसे आपको यहाँ पे ऑन करना है और यहाँ पे आपको देखना है कि ये आपका ऑन है या फिर ऑफ है। यदि आपका यहाँ पे ऑन है तो आपको जल्दी से इसे इस तरह से आपको ऑफ कर देना है और इसके बाद आपको यहाँ पे बैक आ जाना है, ठीक है। इसके बाद आप यहाँ पे सिंपली बैक आते जाओगे और अब आपको जो यहाँ पे जो नेक्स्ट काम करना जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो आपको करना ये है कि आप ये जो हैंडसेट देख रहे हो, इसका जो ये आपका स्पीकर का ग्रिल है, इसे आपको कंप्लीटली यहाँ पे साफ करना, यानी कि इसे क्लीन करना है। लेकिन आपको इसे वाटर से क्लीन नहीं करना है। मैं आपको बता दूं, यदि आप इसे पानी से या फिर वाटर से इसे आप साफ करेंगे तो आपका हैंडसेट खराब होने का संभावना बना रहेगा, क्योंकि आपका फ़ोन अब ओल्ड हो गया है, पुराना हो गया है। तो ये ज़रूरी नहीं है कि उसका I P sixty का जो रेटिंग है वो आपका अभी भी वैलिड हो। हो सकता है आपका I P rating यहाँ पे अब आपका काम नहीं करता होगा, तो उस केस में आपका यह स्पीकर जो है वो ख़राब हो सकता है। आपके स्पीकर के थ्रू पानी आपके फ़ोन में जा सकता है और आपका जो यहाँ पे हैंडसेट है या उसका बोर्ड है वो यहाँ पे पानी से, लिक्विड से ख़राब हो सकता है। तो मैं आपको सजेशन दूंगा कि आप एक ब्रश ले लेना और इसमें आप पेट्रोल या फिर डीजल से आप इसे साफ़ करना, जिससे होगा क्या कि ये साफ, साफ भी हो जाएगा और आपका जो हैंडसेट है वो ख़राब भी नहीं होगा, आपका स्पीकर प्रॉपरली काम करता रहेगा। आपको पेट्रोल या डीजल से ब्रश के हेल्प से आपको साफ़ करना है, इसे साफ़ करना और इसके साथ साथ आपको यहाँ पे जो आपको माइक दिख रहा है, यहाँ पे जो 3.5 पॉइंट mm का जैक दिख रहा है, इवन कि आपका यहाँ पे जो चार्जिंग केबल है, आपको इन सभी को उस पेट्रोल से आपको साफ़ करना है। और इसके बाद आपको यहाँ पे जो ऊपर में जो यहाँ पे स्पीकर दिख रहा है माइक के पास, आपको इसे भी आपको पेट्रोल या डीजल से आपको साफ करना है। आपको मैं बताता हूँ, पेट्रोल या डीजल से आप जब इसे साफ करेंगे, जब आप पेट्रोल डीजल का यूज करेंगे तो आपका यहाँ पे दोनों ही खराब नहीं होने वाला है। नेक्स्ट आपको को यहाँ पे करना क्या है, यदि आपका इतने से भी काम नहीं बनता है तो आपको यहाँ पे सेटिंग में जाना है, ठीक है। सेटिंग में आपको जनरल में जाना है और यहाँ पे आपको सबसे लास्ट में जाना है, जहाँ पे आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा सेकंड लास्ट ऑप्शन जो है ट्रांसफर और रीसेट आईफोन। आपको यहाँ पे ट्रांसफर या रीसेट नहीं करना है, सिंपली आपको इसे पहले टच करके ओपन करना है। और अब आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिल रहे हैं, रीसेट का और erase all content and setting का। तो सिंपली अब आप यहाँ पे erase all content and setting को आप यहाँ पे ऑन करेंगे और इसके बाद आपको थोड़ा सा यहाँ पे वेट करना है, ठीक है। अब यहाँ पे सिंपली आप देखोगे आपका यहाँ पे जो हैंडसेट है वो पूरी तरह से आपका यहाँ पे रीसेट हो जाएगा, ठीक है। तो आपको फिलहाल आपको यहाँ पे देखना है क्या कि सिंपली आपको यहाँ पे इसे नोट नाउ करना है, बैक आना है और उसके बाद आपको यहाँ पे ट्रांसफर और रीसेट का जो ऑप्शन है इसे आपको क्लिक करना है और इस बार आपको जो ऊपर में जो लिखा हुआ है रीसेट, आपको इसे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि पहला है रीसेट ऑल सेटिंग और दूसरा है आपका रीसेट नेटवर्क सेटिंग। आपको क्या करना है कि दोनों को आपको यहाँ पे रीसेट कर देना है। यदि आपका अभी भी स्पीकर का साउंड यदि आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो आपको पहले रीसेट ऑल सेटिंग कर देना है। उसके बाद आपका जो साउंड है वो मेरी गारंटी कि आपका हंड्रेड परसेंट आपका यहाँ पे सॉल्व हो जाएगा। यदि आपका इतना से भी यदि आपका हैंडसेट में आपका साउंड यदि ठीक नहीं होता है तो सिंपली मैं आपको बता दूं, इसका मतलब है कि आपके हैंडसेट में मैनुअली आपसे सॉफ्टवेयर के थ्रू आपका जो साउंड है वो यहाँ पे प्रॉब्लम में है। तो इसके लिए आपको आपको करना क्या है, आपको कॉल में जाना है और यहाँ पे आपको एक नंबर, चाहे मतलब किसी भी नंबर पे आपको सिंपली यहाँ पे करना क्या है कि आपको यहाँ पे एक नंबर डायल करना है वन टू वन और इसे कॉल करना है, ठीक है। और उसके बाद आपको ये जो यहाँ पे जो वॉल्यूम रॉकर है आपको इससे आपको साउंड को बढ़ा देना है। देख सकते हैं वो ऑलरेडी कम थी, आपको इसे यहाँ पे बढ़ा देना है। पहला काम आपको यहाँ पे ये करना है। दूसरा काम आपको यहाँ पे ये करना है कि आप किसी भी वीडियो को, म्यूजिक को आपको यहाँ पे प्ले करना है, ठीक है। मान लीजिए मैं यहाँ पे एक म्यूजिक को यहाँ पे प्ले करता हूँ, ठीक है। अब जैसे ही मैं इसे यहाँ पे प्ले करूँगा तो आपको यहाँ से आवाज़ को यहाँ पे बढ़ा देना है, ठीक है। उसके बाद आपको जब आपने यहाँ पे आवाज़ को बढ़ा देंगे तो आपकी जो साउंड क्वालिटी है वो हंड्रेड परसेंट आपका यहाँ पे पूरी तरह से कंप्लीटली आपका यहाँ पे ऑन हो जाएगा और आपका जो साउंड का जो यहाँ पे बूस्ट है वो आपका यहाँ पे इन्हेंस हो जाएगा। और इसकी मैं गारंटी देता हूँ, क्योंकि यहाँ पे मैक्सिमम होता क्या है कि लोगों के बाय मिस्टेक यहाँ पे जो वॉल्यूम बटन है वो कम ऑलरेडी इस तरह से हो जाते हैं, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो, जिस कारण से उनको आवाज़ साउंड जो है वो कम दिखा सुनाई देती है। तो इसलिए दोस्तों यदि आपको इस वीडियो से हेल्प मिला है, वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आगे भी आपको इसी तरह के स्मार्टफोन की टिप्स एंड ट्रिक्स आपको मिलती रहेंगी, तो इसके लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों।